Hello friends, Jyoti making में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आप सभी को ये खूबसूरत और प्यारा सा डिज़ाइन बताने वाली हूँ जिसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी cardigan हो उसमें आप ये डाल सकते हैं। बॉय स्वेटर हो या गर्ल स्वेटर हो या जीन्स पर पहनने वाली बंडी हो, इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में ये डाल सकते हैं। बहुत ही प्यारा सा ये डिज़ाइन है। ये एक डिज़ाइन जो है 4 सिलाइयों का है और ये 4 सिलाई में एक डिज़ाइन बन के कंप्लीट हो जाता है। तो आज मैं आप सभी को ये खूबसूरत और ये प्यारा सा डिजाइन बताने वाली हूँ। इसे आप 4 सिलाई में एक फूल बना के कंप्लीट कर सकते हैं। इसे किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। ये बहुत ही प्यारा सा डिजाइन लगता है। इसमें आप चाहो तो एक भी कलर डाल के बना सकते हो, नहीं तो आप 2-3 या जितना भी आपको बचा खुचा ऊन हो उससे ये डिज़ाइन आप बना सकते हो। तो आज मैं आप सभी को ये बचा खुचा ऊन जो थोड़ा थोड़ा करके बच जाता है उससे मैं आज आप सभी को डिज़ाइन बनाकर बताने वाली हूँ। चलिए शुरू करते हैं ये खूबसूरत और प्यारा सा डिज़ाइन बनाना।
ये देखिए दोस्तों, दो।
यहाँ मैं ये डिज़ाइन बनाई हूँ। तो यहाँ मैं नीचे में कुछ बना ली हूँ। उसके बाद मैं 4 सिलाई सीधा उल्टा करके बनाई हूँ। उसके बाद ये डिज़ाइन, ये 4 सिलाई का डिज़ाइन है, तो 4 सिलाई मैं ये बनाई हूँ। उसके बाद फिर पुनः बीच में ये 4 सिलाई का मैं गैपिंग डाली हूँ। फिर एक डिज़ाइन बनाई हूँ, फिर ये 4 सिलाई का यहाँ मैं गैपिंग डाली हूँ। उसके बाद मैं यहाँ ये डिज़ाइन डालने वाली हूँ। तो ये मैं इस कलर से डिज़ाइन डालती हूँ। आप चाहो तो एक भी कलर से बना सकते हैं या 2 कलर से, या आपके पास जो भी कलर हो उससे आप बना सकते हैं। ये मैं डिज़ाइन डालने के बाद ये देखिए यहाँ मैं 4 सिलाई बना चुकी हूँ। उसके बाद मैं इस पर ये डिज़ाइन डालती हूँ। ये फर्स्ट रो है, तो फर्स्ट रो मैं सीधी साइड से इसे अप्लाई कर रही हूँ। सीधी साइड से ही इसे बनाया जाता है ये डिजाइनिंग। तो फर्स्ट रो सीधी साइड से टोटल फंदे को इस तरीके से इसे सीधा बना लेना है। तो ये मैं फर्स्ट रो सीधी साइड से टोटल फंदे को इस तरीके से ये मैं सीधा बना के कंप्लीट कर लेती हूँ। फिर मैं सेकंड सिलाई आप सभी को दिखाती हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मैं फर्स्ट सिलाई सीधी साइड से पूरा फंदे को सीधा बना के कंप्लीट कर चुकी हूँ। सेकंड सिलाई उल्टी साइड से आ चुकी हूँ। तो सेकंड सिलाई उल्टी साइड से क्या करना है, ये साइड वाले फंदे को मैं ऐसे ही निकाली हूँ। फिर धागा को पीछे करना है और इस फंदे को, एक फंदे को इस तरीके से सीधा बना लेना है। तो एक फंदे को यहाँ मैं सीधा बना ली हूँ। उसके बाद इस तरीके से सीधे पीछे से होते हुए सिलाई को डालना है और 3 बार धागा को लपेटना है, 1, 2 और ये 3।
फिर दूसरे फंदे में इसी तरीके से 3 बार धागा को लपेटना है। तो ये मैं 3 बार धागा को लपेट चुकी हूँ। ये 5 फंदे में इस तरीके से करना है, 3 बार करके धागा को लपेटना है। तो 3 फंदे हो चुका है और ये चौथा फंदा है। उसके बाद ये पांचवा फंदा है। 5 फंदे में यहाँ मैं 3 बार धागा करके लपेट चुकी हूँ। ये उल्टी साइड से सेकेंड रो है। उसके बाद एक फंदा ऐसे करके एक ही बार डाल के सीधा बना लेना है। फिर 5 फंदे में इस तरीके से 3 बार करके धागा को लपेटना है। एक फंदे, 2 फंदे, 3 फंदे, 4 फंदे और ये 5 फंदे। ये 5 फंदे हो चुके हैं। आप ऐसे भी इसे गिन सकते हैं, 1 2 3 4 और ये 5। उसके बाद क्या करना है, एक फंदा इस तरीके से सीधा बना लेना है। ये मैं सीधा बना चुकी हूँ और फिर 5 फंदे को 3 बार धागा करके लपेट लेना है। तो ये सेकंड सिलाई उल्टी साइड से इसी तरीके से पूरी कंप्लीट कर लेना है। तो पूरे मैं यहाँ कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं पुनः आप सभी को दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ मैं 2 सिलाई कंप्लीट कर चुकी हूँ सीधी साइड से, फिर पुनः आ चुकी हूँ थर्ड सिलाई में। ये मैं 2 सिलाई यहाँ कंप्लीट कर चुकी हूँ, सीधा साइड और फिर उल्टा साइड, और फिर पुनः मैं यहाँ सीधी साइड से आ चुकी हूँ। क्या करना है, ये साइड वाले फंदे को आप ऐसे भी बुन सकते हैं, नहीं तो इसे निकाल भी सकते हैं। तो इसे मैं ऐसे ही उल्टा बना लेती हूँ। तो ये मैं उल्टा बना ली हूँ। उसके बाद धागा को पीछे करना है और 5 फंदे में मैं जो 3 बार करके लपेटी थी, ये पांचों फंदे को खोल लेती हूँ। 2 फंदे, 3 फंदे, 4 फंदे और ये 5 फंदे। ये 5 फंदे मैं यहाँ लपेट चुकी हूँ। ये साइड वाले फंदे को भी लूज ही रखना है, टाइट नहीं करना है। इस तरीके से इसे पकड़ना है और धागा को आगे कर लेना है। ये मैं धागा को आगे कर ली हूँ। उसके बाद ये पांचों फंदे को फिर पुनः इस सिलाई पर ले लेना है और धागा को पीछे कर लेना है। तो ये मैं पीछे कर दी हूँ। फिर इस पर इस तरीके से ऐसे करके ले लेना है। फिर धागा को आगे कर लेना है और फिर पांचों फंदे को इस सिलाई पर ले लेना है। फिर धागा को पीछे करना है। तो ये देखिए इसमें क्या है, ये 1 और ये 2, ये 2 बार धागा लिपट चुका है। अब क्या करना है, फिर इस पर ले लेना है और धागा को आगे करके एक फंदा को ऐसे ही उल्टा बना लेना है।
फिर धागा को पीछे करना है, फिर 5 फंदे को खोल लेना है। 1 2 3 4 5, ये 5 फंदे को मैं खोल ली हूँ। इस तरीके से इस अंगूठे से इसे दबाना है और धागा को आगे कर लेना है। फिर पांचों फंदे को इस पर डाल के धागा को पीछे करना है। फिर इस पर डाल के ऐसे करके अंगूठे से दबा के धागा को आगे कर लेना है। फिर पांचों फंदे को इस सिलाई पर डाल के धागा को पीछे करना है। फिर पुनः इस सिलाई पर डाल के पूरे फंदे को, ये देखिए 2 बार लिपट चुका है। अब धागा को आगे करना है, एक फंदा इस तरीके से उल्टा बना लेना है। ये हो चुका। उसके बाद फिर धागा को पीछे 5 फंदे को खोलना है। बस इसी तरीके से पूरी सिलाई कंप्लीट कर लेना है। ये तीसरी सिलाई है, ये मैं 3 सिलाई इसी तरीके से कंप्लीट कर लेती हूँ। 4 फंदे और ये 5 फंदे, तो ये 5 फंदा हो चुका। अब धागा को आगे करना है, फिर पांचों फंदे को तो ये मैं इस पर डाल दी हूँ। उसके बाद धागा को पीछे करना है, फिर पांचों फंदे को इस पर इस तरीके से यहाँ देखिए बन चुका है, इस तरीके से डाल देना है। फिर धागा को आगे कर लेना है। फिर ये पांचों फंदे को इस सिलाई पर डाल के इसे इस तरीके से पीछे कर देना है। फिर इस पर डाल के फिर धागा को आगे कर लेना है। तो ये देखिए 2 बार यहाँ लिपट चुका है, एक फंदे को बस उल्टा बना लेना है। और ये देखिए ये डिजाइन बनना स्टार्टिंग हो चुका है। ये मैं तीसरी सिलाई सीधी साइड बना रही हूँ। पूरी सिलाई इसी तरीके से कंप्लीट कर लेती हूँ। फिर मैं फोर्थ सिलाई, चौथी सिलाई आप सभी को उल्टी साइड से दिखाती हूँ। ये मैं तीसरी सिलाई पूरी रो कंप्लीट कर चुकी हूँ और मैं चौथी सिलाई आप सभी को दिखाती हूँ। यहाँ चौथी सिलाई मैं उल्टी साइड से आ चुकी हूँ। तो उल्टी साइड से क्या करना है, चौथी सिलाई में टोटल फंदे को इस तरीके से सीधा बना लेना है। ये मैं साइड में 2 फंदे को ऐसे ही बनाई थी। उसके बाद ये देखिए 5 फंदा यहाँ ज्वाइंट है, सबको अलग अलग करके करके इस तरीके से इसे सीधा बना लेना है। ये चौथी सिलाई, ये डिजाइन की लास्ट सिलाई है। तो ये मैं 2 फंदे, 3, 4 और ये 5, ये 5 5 फंदे का डिजाइन है। तो ये 5 फंदे एक बीच वाली फंदे। तो ये मैं चौथी सिलाई पूरी रो इसी तरीके से कंप्लीट कर लेती हूँ। फिर मैं पुनः आप सभी को सीधी साइड से दिखाती हूँ। ये ओनली 4 सिलाइयों का डिजाइन है। ये 4 सिलाई में ही ये बन के कंप्लीट हो जाता है। मैं पूरी सिलाई इसी तरीके से कंप्लीट कर लेती हूँ। फिर मैं पुनः आप सभी को आगे दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये 4 सिलाइयों का डिज़ाइन था और 4 सिलाई यहाँ बना चुकी हूँ और ये डिज़ाइन बन के कंप्लीट हो चुका है। अब मैं बीच में ये गैपिंग जो डाली हूँ हर डिज़ाइन के बीच में, वो गैपिंग मैं डालती हूँ। आप जितना सिलाई का गैपिंग डालना चाहते हैं उतना का डाल सकते हैं, 4 सिलाई हो, 6 सिलाई हो, आपको जितना दूरी पर ये पसंद हो उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। तो ये मैं कलर फिर पुनः पकड़ लेती हूँ और इसे पूरा सीधा अब बना लेती हूँ। मैं 4 सिलाई बनाई हूँ, 2 बार सीधा और 2 बार उल्टा। तो आप जितना का गैपिंग रखना चाहते हैं उसमें उतना बना सकते हैं। तो यहाँ मैं 2-3 सिलाई मात्र बना लेती हूँ। उसके बाद मैं फिर पुनः आप सभी को ये डिजाइन दिखाती हूँ पूरी अच्छी तरह से। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ मैं 2 सिलाई बना चुकी हूँ, मात्र मैं यहाँ 2 सिलाई बनाई हूँ और उसके बाद मैं 2 सिलाई और बनाऊंगी, उसके बाद दूसरा डिजाइन इस पर बनेगा। ये ओनली 4 सिलाइयों का डिजाइन है और 4 सिलाई मैं यहाँ बना चुकी हूँ। और ये देखिए 3 डिजाइन यहाँ हो चुका, कितना ही प्यारा सा ये डिजाइन लग रहा है। आप इसे एक बार बनाइए और ट्राई कीजिए। दोस्तों यदि आप सभी को ये डिज़ाइन पसंद आया हो और मेरे ये बताने का तरीका आप सभी को पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। यदि कोई नए हैं चैनल पर पहली बार देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन दबाइए, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। दोस्तों यदि आप सब ऐसे ही डिज़ाइन देखना पसंद करते हैं तो मेरे चैनल पर बहुत सारे डिजाइन हैं, आप जाकर देख सकते हैं। इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।